दोस्तों, आज मैं आप लोग असे बात करने वाला हूँ दो आएम्स की यह दोनों ही आएम्स डिफरेंट ब्रांड्स के हैं और यह ब्रांड पहली बार मैंने सुनी थी मैंने लिया इनको conceptcard.com से यह जानने के लिए कि एक्षिल में यह कैसे सांट करते हैं और यहां पे सिर्फ साड़े 600 रुपे का प्राइस ब्राकेट है आपके जैन का जो कि है अगर यहां पे बॉक्स के डिजाइन की बात करूँ दोनों ही काफी क्रेटिव लगे मेरे को और S-G-O-R that is Venus का box तो मेरे को बहुत एक्साइटिंग लगा तोटल ब्लाक अलर का box और सबस्ट अची बात कि इनने back में frequency response ग्राफ दिया हुआ है secondly यहां पे new नहीं यह box बहुत बहुत प्रोफेशनल तो नहीं है बात करेंगे पूरे वीडियो में की sound quality कैसी है design कैसा है क्या यह worth the money है आपको purchase करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए तो दोस्तों इसका वीडियो ना मैं बिल्कुल individual बना सकता है यहां पे 2 वीडियो बन जाते हैं यहां पे दो चोटे चोटे आएम से हैं और इनको क्योँ ना एक ही वीडियो में क्लब कर दिया जाये और फिर मजा भी आएगा रिवियू करने में और आपनों को सुनने में मजा आएगा तो सबसे पहले क्यों नहीं हम बात को लेता है यहां पे नियून के जैन की शाड़े 600 रुपे का प्राइस पॉइंट ठीक है यहां पर आये मिलता है बिल्कुल तोटल अक्रिलिक शेल्ड ट्रांस्परेंट बहुत ही लाइट वेट है लेकिन एक चीज़ आपको बता दूंग यहां पर जो केबल नहीं है तो यहां पर जो केबल यहां पर देखेंगे यहां पर शाड़े 600 रुपे का अगर हम बात करते हैं यहां पर ब्लॉंड के जिसका भी प्राइस पॉइंट लगभग ता सत्रा सुरुपे और वहां पर आपको मिलती थी नॉन डिटाचबल केबल क क्यां पर शाड़े ताय आपको मिल यहां पर शाय पर जो कि यहां पर चेक्शा केबल देखेंगे अलिट इन पर केंट इन बिटको डिलीटी इन तो यहां पर शाड़े कुई गोंड काशनी करते हैं यहां पर शाड़े 2.5 mm TRRS केरे यहां में लिलता को मैं सबसे अच्छी ब केब्ल केबल के यहां पे, चब केबल है, सिर्फाट भी टो केबल बातकर है, यहां पे लिडियाद, कजर। लोग सारे दी है हैं भी टाराव उवील केबल के लिए वाहर विकते हैं भी टॉप आपको GPS को सिर्फ दॉन को केबल करें तो यहां पर मेरको जो का जो design or build is really promising because देखने से लगता है यह काफी solid है इसका अभर मैं rare देखू हूं यहां पर translucent एक design है black color का tint है top में faceplate is totally made up of metal जो की matte texture में है and secondly top में एहां पर एक छोटा सा whole दिखता है जो rose gold color का है that is totally subjective to anyone's taste यह पर आपको बचाहिए इन दोनों का रीवीव मैंने करने के विडियो बनाते हैं चली शुरुआत करते हैं सबसे पहले किसी भी एक आप को लेते हैं उसके सांड क्या इस इस बात करते हैं तो सबसे पहले हम क्यों ना बात कर लें यहां पे जैन की जो के हैं नियून का बिकोज यह आता है साड़े 600 रुपे में तो सारी चीज़ मैं आपको बता दी कि इनका बिल्ड कैसा है जो कि काफी सही है प्राइस पॉइंट के एक्कॉर्डिंग और के नॉन डिटैजबल इस प प्राइस में बिक रहे हैं काफी लाइड यह लगा और मिर को सही लगा और सबसे अच्छी बात मिर को यहां पे लेगी कि जो इनका जो तो इनका जो त्रिबल रिजन है यह तैसे आप यह तो एक साइर्यम्हें जो कि देटा है तो जैन की अगर मैं में उन्से अगा बात कर और जब भी कोई चीज़ खराब नहीं होती तो उसको खराब होलने चीज़ फाइदा नहीं तो शाड़े 600 रुबे की प्राइस पॉइंट में यहां पर यह जो नियून की जैन है यह मेरे को काफी ठीक लगे सही बता रहा हूँ ठीक वोकल्स है, instrument separation above average level है, bass and sub-bass region अच्छा है त्रेबल बहुत हार्ष नहीं है, that's the best part about it त्रेबल बहुत हार्ष लगेगा, depending upon the track अगर आप कोई ऐसा track सुन रो जहां पर एक्जामपल थोड़ा bass and sub-bass region थोड़ा ज्यादा प्रोमिनेंट है वोकल्स थोड़े उतने साथ प्रोमिनेंट नहीं है त्रेबल थोड़ा रिसस्ट है, तो वहां पर बहुत अच्छे sound करता है इवन मैंने देखा कि कुछ ऐसे songs जहां पर CR-A थोड़ा बहुत शार्प हो जारा था वहां पर ये zen शार्प नहीं हो रहा था तो टेक्निकालिटी बहुत ज्यादा नहीं है और शाड़ी छह सो रुपे में यह आई है मेरे को काफी सही लगा कि यहां खरीदा और सुना जब भी आप वारंटिक बात मुझसे करते ना इंस्टाग्राम में पूछता है या कहीं पूछते तो मैं आपको यह कहना चाहूँगा कि प्लीज आस्क यूर सेलर जहां से पर्चस कर रहे है पहली उनसे यार कंफर्म कर लो कि वारंटी का क्या केस है तो वह आपको दंक से बता सकते है उसकेस में फिर आपको कोई कंफूजन नहीं होगा तो अच्छी बात ही है कि यहां पर अल्मूस्ट छाहिसों रुपे का फर्क है यानि कि अजस्ट हाफ अपर प्राइस आपको यहां पर मिलता है नून जैन पर बेस रिजन को इसादा क्वालिटी का डिफरेंस नहीं है फोड़ा बात जो बेस का यहां जो इसका लेवल था वह दुछा को जादा से लगा इन यून जैन अ comparison to this SGOR Venus. And let me talk about the vocal part. The vocal part was almost one. These two IEMs are V-shaped. V-shaped IEMs are not for critical and your monitoring purpose. So for fun listening obviously because our 66 price point, 1100-Rupiah price point, just like I have already told you. And Venus is pretty good. And let me talk about the instrument separation and the mid-range of Venus. Which is good. I mean above average level I should say. Because here, as I have told you, there are no issues. And the price point of 1100-Rupiah price point justify. Similar to the new Zen, here you don't get very harsh. That's the best part about both these IEMs. Sounds good. Good sound. And the vocal is good. Instrument separation is okay. Because the base and sub-base region was slightly better. And the energy was slightly more in the sub-base and base region. Which is your new. Both these IEMs are a little bit warmer than CCA CR-A. So guys, here was the review. And you know, somehow, I don't know why, but my ZX2 has more than the UKZ. I don't know why, but I think it's a good price point. I don't know why, but I think it's a good price point. I think it's a good price point. But the sound it provides you at the price point of 649 rupees is above average level. It is up to you, you have to take it or not. And you know, you should know your taste of this world and what type of signature you like. Guys, my name is Dinesh. I will find you in another video. And then, with some audio gear. Till then guys, keep listening. But at a very moderate level. Take care of yourself. Bye-bye.